हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो में। बहुत लोगों का कंसर्न होता है कि मैं डेटा सेवर ऑन करके रखा हूँ, फिर भी मेरा जल्दी ही डेटा ख़त्म हो जाता है, कुछ पता नहीं चलता है। आप देख सकते हैं सेम यहाँ पे, और ये ऑटोमेटिकली पता नहीं चलता है जल्दी क्यों ख़त्म हो जाता है। तो मैं आपको बताता हूँ कि इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं अगर आपका डेटा जल्दी ख़त्म हो जाता है तो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, प्ले स्टोर को ओपन करना है और बेसिक से सेटिंग आपको करना है। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करना है, प्रोफाइल पे क्लिक करके जैसे जैसे मैं क्लिक करूँ वैसे कीजिएगा। नेटवर्क प्रेफरेंस पे क्लिक करना है, यहाँ पे ऑटो प्ले को आपको यहाँ से डजन पे क्लिक कर देना है, ये सबसे नीचे वाले पे क्लिक कर दें, आपका ऊपर में होगा। और यहाँ पे ऑटो अपडेट को भी डोंट ऑटो अपडेट पे क्लिक कर देना, मैं पहले से कर रखा है। आस्क मी वाले ऑप्शंस पे सबसे नीचे वाले पे कर देना है, तीनों नेटवर्क को सेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से अब बैक कर देते हैं। अब हमें क्या करना होगा, अब हमें चेक करना होगा कि कहाँ से हो रहा है, ठीक है, और प्रॉब्लम। तो यहाँ पे जा कर के यहाँ पे अपडेट लिखेंगे आपको, अपडेट। तो अपडेट ऑटोमेटिकली अपडेट तो नहीं चालू है, यहाँ पे आप चेक करेंगे कि यहाँ पे ऑटो अपडेट होगा, यहाँ से ऑन, तो इसको ये इस तरीके से ऑन होगा, तो इसको आप इस तरीके से बंद कर लेंगे, ऑटोमेटिकली सिस्टम अपडेट जो होता है, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर कि इससे भी सोल्यूशन नहीं मिलता है तो ऐप्स वाले ऑप्शंस पे आपको क्लिक करना है, इसके ऐप मैनेजमेंट पे जाना है और यहाँ पे आपको एक और चीज़ देखने को मिलेगा, जैसे कि बैकग्राउंड में जो भी डेटा आपको यूज़ नहीं करते वो ऐप्स को आपको इस तरीके से फोर स्टॉप कर देना है या डिसेबल कर देना है, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पे आपको सोल्यूशन नहीं मिलता है तो यहाँ पे एंड्रॉयड सिस्टम वेब को इस तरीके से स्टोरेज पे क्लिक करना है और यहाँ से क्लियर कैच कर देना है, इस तरीके से क्लियर डेटा कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से बैक कर देना है। उसके बाद जो आपका प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगा। इस तरीके से आप अपना इस, इस सूटेबिलिटी को भी आप इसको इस तरीके से कर सकते हो, क्लियर कैच वगैरह, और अपने प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। I hope कि वीडियो पसंद आया होगा। ये प्रॉब्लम आपका हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा।